हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोग को भाई दूज के त्यौहार के बारे में तो बिल्कुल पता होगा, because हमारे हिंदुस्तान में एक भाई बहन के अटूट रिश्तों को जो आइडेंटिफाई करता है वो है भाई दूज का त्यौहार और रक्षाबंधन का त्यौहार। तो भाई दूज का त्यौहार जो है वो हमारे हिंदुस्तान के हर प्रांत में मनाया जाता है, लेकिन ये सेम होने के साथ साथ इसमें बहुत सी असमानताएं हैं, because हर कोई अपने अपने वे में अपने अपने त्यौहार को सेलिब्रेट करता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो हिंदू Bengali culture से जो रिलेट करते हैं वो एक्चुअली भाई दूज को किस तरह सेलिब्रेट करते हैं, भाई दूज को सेलिब्रेट करने के लिए उन्हें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है और वो किस स्टेप्स को फॉलो करके अपने भाई दूज के फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं। तो एक प्रॉपर Bengali culture में जिस तरह से भाई दूज को सेलिब्रेट किया जाता है वो मैं अब आपको इस वीडियो के ज़रिए बताऊंगी। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए जानते हैं कि हिंदू Bengali culture में भाई दूज को किस तरह से सेलिब्रेट किया जाता है। और मैं आपको इस साल के जो भाई दूज की जो डेट है, जो मुहूर्त है, शुभ मुहूर्त, उन सारे चीज़ों के बारे में भी मैं आप लोग को बताऊंगी, तो आप लोग लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखना। फ्रेंड्स, हर साल भाई दूज कार्तिक महीने की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है और इस साल कार्तिक महीने की द्वितीया तिथि पड़ी है 16 नवंबर को, मतलब 2020 में 16 नवंबर को भाई दूज सेलिब्रेट किया जाएगा। तो मैं आप लोगों को इसी से जुड़ी एक कहानी बताती हूँ कि ऐसा माना जाता है हमारे पौराणिक जो कथाओं के अनुसार सबसे पहले भाई दूज जो यमुना नदी है, यमुना और जो यमराज है वो दोनों भाई बहन हैं और ये दोनों ही सूर्यदेव के पुत्र हैं, I mean संतानें हैं। तो यमुना ने सबसे पहले यमराज को तिलक किया था इस दिन और उसी दिन से ये जो भाई दूज का त्यौहार है ये मनाया जाता है। एक्चुअली क्या हुआ था, यमुना जी ने यमराज जी को अपने घर इनवाइट किया था खाने पे। तो यमराज जी बहुत बिजी थे जिसके कारण वो यमुना जी के घर नहीं आ पाए, लेकिन वो अचानक से कार्तिक महीने की द्वितीय तिथि को यमुना जी के घर जाते हैं, जिसके कारण यमुना जी अपने भाई को देख के बहुत खुश होती है, उनका बहुत आदर सत्कार करती है। तो उनकी इस मतलब भाई के प्रति अपने स्नेह को देखकर यमराज जी बहुत खुश होते हैं और यमुना जी से कहते हैं कि तुम मुझसे कोई वर मांगो। तब यमुना जी कहती है कि कोई भी बहन अगर कार्तिक महीने की द्वितीय तिथि को अपने भाई को तिलक करेगी तो उससे आपका खतरा, मतलब उसके जीवन से आपका खतरा कम हो जाएगा, उसे आपसे कोई भय नहीं होगा। तो Bengali culture के हिसाब से भाई दूज सेलिब्रेट करने के लिए जो सबसे पहले चाहिए वो है ओस की बूंदे। ओस जिसको Bengali culture में कुआशा बोलते हैं, कुआशा, कुआशा मतलब कि ओस की बूंदे। तो ओस की बूंदे चाहिए, साथ में चाहिए चंदन, पिसी हुई वाइट चंदन, और दूर्वा, वो जो हरी घास होती है जिसमें 3 डंडियां निकली हुई होती हैं, दूर्वा चाहिए। साथ में आम की पत्ती पर किया हुआ काजल, आम की पत्ती, मैंने आपको अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि अमावस्या के दिन द्वितीया से पहले जो अमावस्या आती है, मतलब कि इस साल अमावस्या है 14 नवंबर को, तो 14 नवंबर की जो अमावस्या मतलब कि दीपावली के दिन क्या करते हैं कि आम की पत्ती में घी या फिर सरसों का तेल लगा के दियों के ऊपर उस आम की पत्ती को रख के उसमें काजल इकट्ठा किया जाता है। मतलब वो जो दिए की जो लौ उठती है उससे जो काजल तैयार होता है उसे आम की पत्ती पे इकट्ठा किया जाता है। तो हमें वो काजल चाहिए। साथ में चाहिए गंगा जल, सरसों का तेल, धान, मिठाई, पानी। तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए भाई दूज के लिए। साथ में दिया चाहिए भाई की आरती करने के लिए। अब हम इसकी विधि के बारे में बात करें। हमारे Bengali culture में भाई को तिलक करने से पहले कुछ नियम को फॉलो किया जाता है, जिसके बारे में मैं आपको बताती हूँ कि तिलक करने से पहले जो बहनें होती हैं वो ओस की जो बूंद इकट्ठा करके रखी होती है, जिसे बंगाली में कुआशा बोलते हैं, उससे भाई का ये जो कपाल है, इसको कपाल बोलते हैं बंगाली में, इसको धोती है। Then उसके बाद गंगा जल से यहाँ पे धो के पोंछती है, मतलब साफ कपड़े या रुमाल से। Then उसके बाद सरसों का जो तेल है उसको यहाँ पे लगाती हैं। सरसों का तेल लगाने के बाद ये जो उंगली है, इस उंगली से अमावस्या में, मतलब कि भाई दूज के पहले 2 दिन पहले जब दीपावली का दिन होता है जिसमें बंगाली लोग काली पूजा करते हैं, उस दिन क्या करते हैं कि दिया जला के दिए की जो काली उठती है ऊपर, दिए की लोग के कारण जो काजल रेडी होता है, मतलब आम के पत्ते को दिए के ऊपर रखने से आम के पत्ते में काजल रेडी हो जाता है। उस काजल से इस फिंगर में लेके एक स्लोगन टाइप बोला जाता है, मंत्र बोल सकते हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। इस फिंगर से भाइयों के आईब्रोज में 3-3 बार ऐसे लगाया जाता है और बोला जाता है कि अमावस्या पाया काजल दिति आते दिया फूटा, यमुना दे यम के फोटा, आमी दे अमार भाई के फोटा, यमेर द्वारे पोरलो काटा। मतलब ये एक मंत्र या आप स्लोगन बोलो, इसे 3-3 बार उच्चारण किया जाता है और इस फिंगर से अपने भाई के आईब्रोज में उस काजल को लगाया जाता है। मैं आपको इसका हिंदी ट्रांसलेशन करके समझाती हूँ, क्योंकि जो लोग बंगाली नहीं हैं वो शायद नहीं समझ पाए मैंने क्या कहा। तो इसका जो हिंदी मतलब है अमावस्या पाया काजल, मतलब कि अमावस्या में रेडी किया हुआ काजल। द्वितीया ते दिया फोटा, द्वितीया तिथि जैसे एकादशी, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, वैसे द्वितीया तिथि में दिया हुआ फोटा मतलब कि तिलक। अमावस्या पाया काजल द्वितीया ते दिया फोटा, यमुना दे यम के फोटा, मतलब यमुना अपने यम को, अपने भाई को फोटा करती है।
आमी दई अमार भाई के फोटा, मतलब कि मैं अपने भाई को फोटा कर रही हूँ। और यमेर द्वारे पोरलो काटा, मतलब कि यम के द्वार में बाधा पड़ ली है। इससे क्या है, मेरे भाई मतलब मेरे अपने भाई को तिलक करने से वो प्रोटेक्ट हो रहा है, उसकी लाइफ प्रोटेक्ट हो रही है। तो इस स्लोगन को बोला जाता है और इसे तीन-तीन बार रिपीट किया जाता है। Then उसके बाद जो वाइट चंदन होती है, वाइट चंदन से इस फिंगर से आईब्रोज के बीच में तिलक करते हैं। Then उसके बाद जो दुर्वा और जो धान होती है उसको लेते हैं, अपने दोनों हाथों से इसे दुर्वा और धान लिया, अपने हाथों को क्रॉस करके जो उली ध्वनि होती है, मतलब बंगाली लोग मुंह से एक साउंड निकालते हैं जिसको उली ध्वनि बोलते हैं। इसे आप यूट्यूब पे सर्च करना, बिल्कुल सुनने को मिलेगा। तो वो और कोई होता है जो शंख बजा रहा होता है, मतलब शंख और उली ध्वनि के साथ इस तरह से हाथों को क्रॉस करके अपने भाई के ऊपर धान और दुर्वा छोड़ा जाता है। उसके बाद उसकी आरती करते हैं, उसको मीठा देते हैं खाने को। अगर बड़ा भाई है तो उसके पैर छुए जाते हैं और अगर भाई छोटा है तो उसे आशीर्वाद दिया जाता है, उसे शगुन दिया जाता है। तो इस तरह से बंगाली लोग अपना भाई दूज सेलिब्रेट करते हैं, इन कुछ स्टेप्स को फॉलो करते हैं, कुछ नियमों को फॉलो करते हैं। एक्चुअली हमारे इसमें क्या होता है ना कि जो बड़ा होता है उसके पैर छुए जाते हैं। मैंने ऐसा देखा है नॉन बंगाली कल्चर में कि बेटियों के पैर छुए जाते हैं, दामाद के पैर छुए जाते हैं, बट हमारे बंगाली कल्चर में जो बड़ा होता है उसके पैर छुए जाते हैं। मतलब कि मैं अपने बड़े भाई के पैर छूऊंगी, मेरा छोटा भाई मेरे पैर छुएगा। मतलब हमारे इसमें मतलब लड़की या दामाद का कोई रिवाज नहीं है। हमेशा वो चाहे दामाद हो, लड़की हो, बहू हो या भाभी हो, कोई भी अपने बड़ों के पैर छुएगा। मतलब भाभियाँ नंदों के पैर नहीं छूती, ननद अपने भाभी के पैर छूती है। लेकिन अगर ननद बड़ी है तो भाभी ननद के पैर छुएगी। तो इस तरह से हमारे बंगाली कल्चर में इस तरह का नियम है। तो इन सारे नियम को मानते हुए हम अपना भाई दूज सेलिब्रेट करते हैं। Then उसके बाद बड़े भाई शगुन देते हैं। आजकल तो मॉडर्न हो चुका है तो शगुन कोई देता नहीं है, या तो कपड़े देते हैं या फिर एक्सपेंसिव कुछ दिया जाता है, तो वो शगुन देने का रिवाज है। बस इस तरह से हम सारे मिलके अपना भाई दूज सेलिब्रेट करते हैं। उसके बाद कुछ ये मीठा मीठा खाते हैं और इसमें बहनों को उपवास रखना पड़ता है, मतलब तिलक करने तक उपवास रहना पड़ता है। Then उसके बाद वो अपना व्रत तोड़ सकती हैं।
अब बात करते हैं मुहूर्त की। तो जो भाई दूज सेलिब्रेट करने का टाइमिंग है वो आप मॉर्निंग में भी कर सकते हैं और नाइट में भी कर सकते हैं। मतलब मॉर्निंग में आप 12 बजे के पहले का मुहूर्त होता है हमेशा, अक्सर अभी तक तो वही हुआ है। तो इस साल का जो मुहूर्त है वो करीबन सुबह 8 बजे से लेकर 10 बजे तक के बीच का है। इस बीच में आप अपने भाई को तिलक कर सकते हैं। और जो शाम का टाइम है वो 6 बजे से लेकर 10 बजे का है। आप इस शाम के टाइम में भी अपने भाई को तिलक कर सकते हैं। तो हमारे इसमें अधिकतर मॉर्निंग में ही हम लोग भाई दूज सेलिब्रेट करते हैं। मॉर्निंग का टाइम ही 12 बजे से पहले हम अपने भाई को तिलक कर देते हैं। तो बस इसी तरह से हम अपना भाई दूज सेलिब्रेट करते हैं। I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, आप लोग ने बहुत कुछ जाना होगा इस वीडियो से। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक प्लीज़ आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने फेस्टिवल्स को सेफली और हैप्पीली सेलिब्रेट करें। Thank you, thank you so much.